एक बार की बात है, एक छोटे से गांव में एक बुद्धिमान वृद्ध गुरु रहते थे। दूर दूर से लोग उनके पास मार्गदर्शन के लिए आते थे, क्योंकि उनके पास महान ज्ञान और अंतर्दृष्टि थी। एक दिन एक व्यक्ति ज्ञान की तलाश में गांव पहुंचा। सीखने के लिए उत्सुक वह गुरु के पास गया। गुरु ने दयापूर्वक मुस्कुराते हुए युवा यात्री को अपने साथ बैठने को कहा। वे हवा में पत्तों की कोमल सरसराहट को सुनते हुए एक पल के लिए मौन में बैठे रहे। फिर गुरु ने एक छोटा चीनी मिट्टी का प्याला उठाया और यात्री से पूछा कि उसने क्या देखा। युवा यात्री ने कप की ओर देखा और उत्तर दिया, मुझे एक कप दिखाई दे रहा है गुरुजी। गुरु ने सिर हिलाया और उसमें चाय डाल दी। जैसे ही सुगंध हवा में भर गई, गुरु ने फिर पूछा, अब तुम क्या देखते हो? यात्री अब चकित हो गया, ध्यान से देखा और कहा, मुझे सुगंधित चाय से भरा कप दिखाई देता है। Master मुस्कुराए और तब तक डालना जारी रखा जब तक कि प्याले से चाय छलक कर जमीन पर नहीं गिर गई। यात्री ने आश्चर्य से देखा और कहा, गुरुजी, प्याला छलक रहा है, इसमें अब और चाय नहीं आ सकती। गुरु ने शांति से उत्तर दिया, सही है, और ऐसा ही हमारे दिमाग के साथ भी है। हमारे दिमाग चिंताओं, संदेहों और भय से भरे हुए हैं, तो किसी और चीज के लिए जगह नहीं है। लेकिन अगर हम अपने दिमाग को खाली करते हैं तो हम अनंत संभावनाओं और आंतरिक शांति की भावना के लिए जगह बनाते हैं। यात्री ने गुरु की बातों पर विचार किया और उनके पीछे छिपे ज्ञान को महसूस किया। वह समझ गया कि नए अनुभवों को विकसित करने और अपनाने के लिए उसे सीमित विश्वासों और नकारात्मक विचारों को छोड़ने की आवश्यकता है। उन्होंने सीखा कि सच्चा ज्ञान एक ऐसे दिमाग को विकसित करने से आता है जो खुला, विशाल और अव्यवस्था से मुक्त हो। उस दिन के बाद से उसने हर पल को खुले दिल से स्वीकार किया, वर्तमान पर ध्यान केंद्रित करने और अनावश्यक चिंताओं को दूर करने का विकल्प चुना। उसने अपने दिल में इस सत्य को धारण किया कि अपने दिमाग को खाली करके हम असीम आनंद, प्रेम और अनंत संभावनाओं से भरे जीवन के लिए जगह बनाते हैं। याद रखें प्रिय मित्र, अपने मस्तिष्क के प्याले को चिंताओं, संदेहों, भय और नकारात्मक विचारों से खाली करें और एक स्वच्छ मन और मस्तिष्क की सुंदरता को अपनाएं। जीवन की विशालता को अपने अंदर से प्रवाहित होने के लिए आमंत्रित करें। हम आशा करते हैं कि यह कहानी आपको ज्ञान की तलाश करने और जीवन में शांति पाने के लिए प्रेरित करे।